हाई फ्रेंट्स कैसे हो आप सब आज में लेकर आई यह बहुत ही यूनिक पराठा की रेसिपी यह पराठा एकदम अलग ही है आपने शायद ही कभी यह बनाया होगा तो यह पराठा मैंने बनाया है मटर के छिलके का जो हम मटर लेकर आते हैं उसका चिलका हम फेग देते हैं आप उसे ये बहुत ही तेस्टी पराठा बना सकते हो तो आपको पहले मटर का दाना को निकाल लेना है उसके बाद जो उसका छिलका है उसको छिल लेना है तो उसको छिलना बहुत ही असान है मैं दिखा देती है उसको कैसे छिलना है आपको इसको उपर के तरफ से fold करना है और नीचे के तरफ टान लेना है तो इसके उपर एक पतला सा layer होता है plastic के जैसा वो उतर जाएगा तो बहुत ही easy है इसे उतारना देखिए एक plastic जैसा ये जो layer है इसके उपर ये निकल गया है तो सब को आपको इसी तरह से separate कर लेना है उपर के तरह fold करना है और नीचे टान लेना है तो बहुत easily निकल जाएगा तो सब को इसी तरह से छिल लेते हैं अगर आप मडर का छिलका का पराठा नहीं बनाना चाहते हो तो आप इसकी सबजी भी बना सकते हो इसका सबजी बनाना भी बहुत ही easy और बहुत ही अलग अलग तरीका से आप इसकी सबजी बना सकते हो तो अगर आप इसकी सबजी की recipe जानना चाहते हो तो आप मुझे comment करके जरूर बताएगा मैं आप लोग के लिए जरूर तो ऐसे cut कर लीजे तो मैं सीजर से simply पतला पतला इसको cut कर रही हूँ तो आप उत्वा पतला ही इसको chop करना है तो देख लीजे मैंने कितना बारिक काटा है आप भी आसे काट लीजे तो शली अब इसका मसाला बना लेते हैं तो मैंने यहाप एक कराई लिया है उसमें मैंने चार टीस्पून cooking oil डाला है तेल को अच्छे से गरम करने के बाद मैंने उसमें डाला है थोरा सा जीरा और एक पिंज इतना हिंग अब मैं इसमें डालूंगी बेसन आदा कप तो बेसन को तेल में अच्छे से roast कर लेना है तो इसका कच्छापन हमें दूर करना है तो इसको 4-5 मिनिट्स के लिए लो फ्लेम में हमें अच्छे से roast कर लेना है तो आप देखिए इसका हलका हलका color बदल गया है तो ये बुन चुका है तो अब मैं इसमें बारिक कटावा चिलके को डाल लूंगी और या अच्छे से इसको Mix कर लूंगी तो आपको बेसं में इसको अच्छे से Mix कर लेना है और लो फ्लेम में आपको इसको भी हलका हलका क्योक कर लेना है बेसंकर साथ अब मैं आसमें डालूंगी नमक तो मैनें एक चमश डाला है 1 4 टी स्पून जितना हल्दी डाला है 1 1 2 टी स्पून रेच चिली पाउडर डाला है तो आप सब को अच्छे से मिक्स कर लेना है अब मैंने इसमें 1 4 टी स्पून जितना कारा नमक डाला है इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है अब मैं लास में इसमें डालूँगी कस्तूरी मेथी जो ड्राइव मेथी के पते होते हैं मैंने इसको अच्छे से हाथों से क्रश करके डाल लिया है तो आप इसको एक बार मिक्स कर लेना है और फ्लेम को बन कर देना है तो यह ready है अब इसको आप कोई भी बाउन में transfer कर लीजिए ताकि यह जली से थंडा हो जाए तो मैंने इसमें हरा मिर्ची डालना एक दम भूल गया था पता नहीं लास तक मुझे याद नहीं आया हरा मिर्ची डालना है तो मेरे पास थोआ सब पेस्ट पर आये हरा मिर्ची का तो मैं उसको इसमें मिक्स कर रही हूँ तो आप स्टाटिंग में इसमें हरा मिर्ची डालना लिएकर जब आप इसका मसाला रेडि कर रहे हैं उसी वक्त मैंने थ्के अंदर थोसा तेल लगाया हए हर तरफ अब मैं इसमें अदर पतला सा लेर स्प्रेटकर लूँगी हर जगा ही मैं इसको लच्छा में इस तरीका से बिð sous देखिए साले को पुरा रोटी में अच्छे से स्प्रेट कर लिया है अब इसको आपको रॉल कर लेना है तो सिंपली एक पाट को उपर लिखे आए और हलके हाथों से इसको रॉल कर लीजिए इसलिए हो जाता है अब इसको हलका सा चिपका लीजिए ऐसे रॉल करते हुए और फिर इसक में आपको दुस्रा तरीका से बता दूंगे आप इसको कैसे बना सकते हूं तो आप इसको ड्राइ आटे में अच्छे से मोटा ही रखिएगा तो मैं आपको दिखा देती हूं कितना थिकने से पराठा का तो देख लीचे पराठा बिल चुका है मैंने हलका सा मोटा रखा है अब इसको सेक लेते हैं तवा में तो तवा को पहले मैं यहां पर ग्रीस कर रही हूं तो आसा ओल लगा लिया है और उसको तकि तवा अच्छे से ग्रीस हो जाए हमारा रोटी चिपके न तो एक तरफ से एक मिनिट सेक लिया ही मैंने तो इसको पैलट लिया है और यहां मैंने फ्ली मीडियम ही रखा है उसके बाद इसके उपर तेल लगा लेना है तो तो तुवा जाजादा करके लगाना है ताकि पराठा हमारा क्रिस्पी बने तो यहां तेल लगाने के बाद इसको पालट लेना है और दूसरे तरफ से भी सीख लेना है तो इसको थो दबा दबा के अच्छे से सीख लिजे तो आप कोई भी कपरे की मदद से भी इसको दबा सकते हो तो यहां पर अच्छे से एक तरफ सीख बहुत तेस्टी लगता है उसमें भी और दबाते हुए दुसरे तरफ से भी अच्छा से सीख लेना है तो पराथा अच्छा से सिख गया है इसको निकाल लेते हैं तो यहां मैं दुसरा तरीका आपको दिखा देती हो अगर आप उस तरीके से नहीं बनाना चाहते हो तो सिंप जैसे को घना लिघालली पराथा बनाते हैं मैं उससे तरीका से बना रही हूँ तो थ Deutsch रग दीजिया अब इसको ब्लीच्छ बनाते होए फौल कर लेंगे और बीच तो पराथा डएधे है तो आपु को सर्फ कर दीजे का मैं निया है । दिखे चेनल को सब्सक्राइबि कर लिएगा । यह पाराथा बनाना है चैनल को सब्सक्राइब कर लिएगा थैंक एपर बाचे